आप देख रहे हैं खिलाड़ी नंबर वन और बात करेंगे बोरोसिल रिन्यूएबल की। बोरोसिल रिन्यूएबल मुनाफे से दरअसल इस पर्टिकुलर क्वार्टर में घाटे में आई हैं। 25 करोड़ का मुनाफे के मुकाबले कंपनी ने इस पर्टिकुलर क्वार्टर में Q2 की मैं बात कर रही हूँ, 10 करोड़ का घाटा दिखाया है। आय भी कुछ कम हुई है 402 करोड़ से 372 करोड़ पर। एबिटा में भी थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्शन है और साथ ही साथ मार्जिन्स भी घटे हैं। अब एग्जैक्टली हुआ क्या है? क्या प्राइसिंग थोड़ी सी नीचे फिसल रही है, इंटेंसिफाइड कंपटीशन और विदेश से जो माल आ रहा है उसी का इम्पैक्ट है या फिर कुछ और स्थिति है? हमारे साथ कंपनी का मैनेजमेंट जुड़ रहा है, खुरेका साहब हैं। खुरेका जी, स्वागत है आपका सीएनबीसी आवाज़ पर। ये क्वार्टर थोड़ा सा दबाव वाला रहा है, कंसिडरिंग प्रॉफिट से आप लोग घाटे में आए हैं। क्या समझा पाएंगे कि इसकी प्रमुख वजह क्या है?
एक्चुअली जो स्टैंडअलोन रिजल्ट्स हैं बोरोसिल रिन्यूएबल्स के for the Indian operation, which is our large operation, उसमें तो हम प्रॉफिट में आए हैं compared to the past. So quarter one जो है करंट ईयर का, इसमें हमारा profit after tax was a negative of 3.64 crores और जो करंट क्वार्टर है इसमें 12.62 करोड़ का प्रॉफिट है। So we have improved in the current, जो करंट अभी क्वार्टर है इसमें पिछले क्वार्टर से सुधार हुआ है स्टैंडअलोन में। ये जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स है उसमें uh, कुछ फर्क पड़ा है क्योंकि वो जर्मनी में जो अपना यूनिट है उसमें अभी फ़िलहाल कोई सुधार नहीं हो रहा है। वो पूरी जर्मन इकोनॉमी में ही जो है प्रॉब्लम आया हुआ है। फोक्सवागन भी उनकी बंद हो रही है, कई फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं। तो ये आज का जो पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन जर्मनी का है वो अच्छा नहीं है और पूरे जर्मन इंडस्ट्री में अभी मातम छाई हुई है। तो उसमें अनफॉर्चुनेटली हमारी फैक्ट्री भी एक है, लेकिन उम्मीद है अब वहाँ शायद नए इलेक्शंस होंगे और उसके बाद में काम सुधार हो जाना चाहिए।
तो रफली आप क्योंकि वो एक, एक तो पॉलिटिकल सिचुएशन की वजह से आप इस तरह की परिस्थिति में हैं, तो कितना बफर आपने अपने आप को दिया है?
देखिए, ऐसा है कि वहाँ पे जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो करीब 12 मिलियन का स्टैंड बाय लोन है और कुछ पहले हमने जो इन्वेस्टमेंट किया था करने के लिए, मेरा लाइबिलिटी वहाँ तक लिमिटेड है, इससे ज़्यादा नहीं है। वहाँ पे कई एक फीचर्स होती हैं जर्मनी में कि जैसे आप अगर लगता है कि आगे जाकर ठीक होगा तो आप फैक्ट्री को बंद कर सकते हैं, फर्नेस कूल डाउन कर सकते हैं। इसका जो इसका जो सैलरीज वगैरह स्टेट देती है एक साल तक। सो फॉर्चुनेटली उसमें कई एक लीवेज हैं जो अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं किए थे, लेकिन अब आगे ज़रूरत पड़ेगी तो उसको देखा उसको देखा जाएगा। ये कहना ज़रूरी है कि जो यूरोपियन पार्लियामेंट है उन्होंने ऑलरेडी दे रखा है एक सैंक्शन कि जो भी सोलर इंडस्ट्री है, सोलर मॉड्यूल इंडस्ट्री है, अगर ये कुछ इसमें टैक्स ब्रेक कॉन्स्टिट्यूएंट गवर्नमेंट अगर देना चाहती है तो दे सकती है। इसमें इटली, फ्रांस, ऑस्ट्रिया और चेक रिपब्लिक वगैरह ये दे चुके हैं। जर्मनी इसमें अभी तक नहीं दी है। तो ये उम्मीद है कि जब नई गवर्नमेंट आ जाएगी तो देंगे, तो वहाँ पे बहुत जोर से टेक ऑफ करेगा, ये ऐसा हमारा मानना है। और तो समय बताएगा, क्योंकि ये है तो पूरे यूरोप में जर्मनी तो लीडर है फॉर सोलर पावर।
करेक्ट।
तो अपने नहीं करें ये कुछ समझ में नहीं आती है, लेकिन वो पॉलिटिकल प्रॉब्लम रहा होगा उनके।
हाँ, अच्छा, क्योंकि हम ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स की बात कर रहे हैं, एक चीज़ आपने भी नोटिस की होगी, ये सारी सोलर कंपनियां डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद काफ़ी मार खा रही थी, क्योंकि उन्होंने इनफैक्ट किसी स्पीच में कहा था that he doesn't really favour it. अब उस, उसको कैसे पढ़ना चाहिए कि क्या यूएस में भी अगर आपको लग रहा है कि बड़े पैमाने पर जो सोलर एक्सपोर्ट्स हो रहे थे उसका कहीं ना कहीं आप पर भी असर आ सकता है?
देखिए, ऐसा है कि अभी जो सोलर के ऊपर में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में जोर दिया हुआ था वो तो घटने का पूरा संभावना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन साथ साथ एक और बात है कि जो पब्लिक है, अमेरिकन पब्लिक, उसमें बहुत जोर से डिमांड है सोलर का। और जो टेक्सास है, टेक्सास को रेड स्टेट माना जाता है या ट्रंप सपोर्टिंग स्टेट, ये सबसे ज़्यादा सोलर डिप्लॉयमेंट आज टेक्सास में हो रहा है। तो वो पॉलिटिक्स अलग है। आज कोई अगर रुपया खर्च करके अपना सोलर फार्म लगाता है, इसमें तो कोई सरकार उसको रोक नहीं सकती है। वो तो यही कर सकती है कि भाई जो अपने तरफ से जो दे रहे थे कुछ सब्सिडी वगैरह उसको नहीं देंगे। लेकिन वहाँ इतने हरिकेन्स आते हैं, सब आता है, वो दो दो हफ्ते तक उनका पावर रिस्टोर नहीं होता है। सोलर होने से उनके अपने हाथ का पावर होता है। इसकी इसकी वजह से जो स्पेशली हरिकेन वाले स्टेट्स हैं, इसमें सोलर पावर वहाँ की पब्लिक अपने बूते पे खुद पे लगा रही है, इससे सरकार का कोई लेन देन नहीं है। सो एज सच मुझे नहीं लगता है कि सोलर पावर के installation even in United States बहुत बड़ा कोई फर्क पड़ेगा, ये मेरा अंदाज ऐसा नहीं है। और मान लीजिए उसको एक मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं, हमारे खुद के देश में आज जो गवर्नमेंट है वो जिस तरह से सोलर पावर का वो सपोर्ट कर रही है, हमारे यहाँ तो दिन दुगना रात चौगुना इंस्टॉलेशन बढ़ती जा रही है। पिचहत्तर गीगावाट के मॉड्यूल इंडस्ट्री आ चुकी है, अब और पिचहत्तर आने की बात हो रही है। तो यहाँ तो डिमांड का कोई ओड़ ही नहीं है इंडिया में तो।
ओके, तो होपफुली वो डिमांड ये इंटरनेशनल प्रेशर्स को थोड़ा सा ऑफसेट करेगी। एक इंपॉर्टेंट चीज़, आप लोगों ने डीजीटीआर को लिखा था कि चाइना से जो बड़े पैमाने पर you know solar panels dump हो रहे हैं उस पर एक्शन लिया जाए। क्या थर्ड क्वार्टर क्यू फोर तक वो एक्शन आता हुआ दिखाई दे सकता है? वो आपके लिए कितना बड़ा सेफगार्ड साबित होगा?
देखिए, फिफ्थ नवंबर को उन्होंने लेटर लिखा है और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के पास फिफ्थ फरवरी तक समय है उस पर कोई भी एक्शन लेने का। सुनने में तो यही आता है कि वो एक्शन लेंगे क्योंकि हमारी गवर्नमेंट डोमेस्टिक इंडस्ट्री को बहुत ज़ोर से सपोर्ट कर रही है। आज देखिए जो सोलर मॉड्यूल मैन्युफैक्चरर्स हैं, सोलर सेल मैन्युफैक्चरर्स हैं, इनको 40 परसेंट पच्चीस परसेंट तो ड्यूटी इन्होंने दे ही रखा है। इसके अलावा दो चीज़ें और कर रखी हैं। एक तो है A L M M. A L M M जो है ये एक सर्टिफिकेशन का प्रोसेस है जो कि गवर्नमेंट ने अपनाया है और सिर्फ इंडियन मॉड्यूल मैन्युफैक्चरर्स ही अभी इस वक्त ए एल एम एम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उनको उसका सर्टिफिकेशन मिल सकता है। ये मिलने से जो भी इस गवर्नमेंट के तरफ से कोई भी अगर इंस्टॉलेशन आ रहा है उसमें A L M M certification essential है। तो अब इंडियन सोलर मॉड्यूल मैन्युफैक्चरर्स तो कर ही रहे हैं। इसके अलावा जो कुसुम स्कीम वगैरह है उसमें एक और है, it's called domestic content requirement. तो जो डी डी सी आर का रिक्वायरमेंट है इसमें domestically made cells and modules ही लग सकती हैं। इन दोनों चीज़ की वजह से आज आ, हमारे मॉड्यूल और सेल की इंडस्ट्री में प्रॉफिटेबिलिटी बहुत हाई है। सो गवर्नमेंट इज़ क्वाइट, माने सरकार पूरे रूप से आ, मदद कर रही है इंडियन इंडस्ट्री को। हमारी भी बारी आ गई है कंपोनेंट के हिसाब से, तो ये तो होगा नहीं कि कंपोनेंट को वो नहीं करेंगे और सोलर मॉड्यूल और सेल को करेंगे सिर्फ, तो कॉमन सेंस में बैठता नहीं है।
हम्म हम्म खुरेका जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए समय निकालने के लिए and good luck to you sir. Hopefully अगली बारी जब आपसे बात हो धीरे धीरे करके सब तमाम दिक्कतें थोड़ी सी आयरन आउट हो जाए। ये क्वार्टर थोड़ा सा प्रेशर वाला ज़रूर था।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।